नमस्कार फ्रेंड्स आज हम आपको अपनी गाये सारंगी से मिलाएंगे सारंगी जो ही एक बहुत ही शुद्र नसल की गेर गाये है जिसे हम कामदर्न गोशारा नूर महल से लाए थे यह आपके सामने स्क्रीम पर है और हमने कुछ अलग अलग जित्तर जिसके आपके साथ शेयर की है जो कि डिफरेंट फेज अफ लेक्टेशन में है यह उस समय का वीडियो है जब यह कामदर्न गोशारा नूर महल पंजाब में थी और उसके बाद हम यहाँ पहलाए इसको उस समय इसके साथ में एक अंगत बुल जो है सागवाली गाशाला भारुनगर का परदीव सिंग राहुल जी का उसका बचड़ा इसके साथ में था यह इसका पीछे से चित्र आप देश सकते हैं कि इसका अडर काफी कमपैट है वैसे तो गाए बहुत बड़ी नहीं है मीडियम साइज गाए है दूथ भी इसका 10 से 11 लिटर 12 लिटर के आसपाजी रहता है इससे जागा नहीं होता लेकिन फिर भी इसका ओवराल स्वभाव और इसके करेक्टर स्टिक्स जो हैं उसको देखके अगर देखा जाए तो बहुत बड़िया है और अच्छी ब्रीडिंग की गाए रखने का यही फाइदा है कि आप देख सकते हैं कि उसमें बहुत सारे गुन होते हैं एक तो सबसे पहली बात यह है कि जितनी अच्छी ब्रीड की आप गाए रखेंगे उसमें भावना आपके प्रती जो है वो सबसे ज्यादा ही होगी और हमारी सारी कारों में यह सबसे ज्यादा प्रेंग करती है हमारे साथ और हमने ही इसका यहाँ पर आने के बाद में नाम डाला था सारंगी यह वहीं का फोटो है काम दिनों को चलन नोर महल का और जैसे कि इस वीडियो में आप आगे देखेंगे कि यह बच्चों के साथ भी इतने प्रेंग से इतने सने से मिलती है प्योर ब्रीड और शुद्ध नसल की गाये रखें शुद्ध देशी और फिर आपको प्रचा लेगा कि शुद्ध देशी गाये रखने के फाइदे क्या है और इनसे आपको कितना प्रेंग मिलता है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें अपने दोस्तों को अपने मित्वों को जुरू बताएं